हेलो गाइस, आप में से बहुत सारे लोगों ने मेरे को कमेंट्स में बोला था कि ट्रैक्सस की रसलर खरीदने के लिए, वो भी खरीद के लेके आ चुका हूं। देख सकते हो गाइस, ये है traxxas rustler 4x4 VXL। इसको मैंने 70,000 रुपीज में खरीदा है यार। आज इसकी एकदम तगड़ी तरीके से करेंगे टेस्टिंग, ऑफ रोड पे भी और रोड पे भी। इसकी टॉप स्पीड 100 किलोमीटर पर आवर से भी ज्यादा तक जा सकती है। इसके साथ आज मैं बहुत सारी कार्स की फाइट कराने वाला हूँ। तो यहाँ पर तीन मेरे पास बहुत पावरफुल आरसी कार्स है, इनकी भी स्पीड बहुत ज्यादा है। ये है टाइफून आरसी कार, ये हाई बॉक्सिंग की डेजर्ट आरसी ट्रक है, ये है WL toys की 12428। चलो गाइस, अभी फटाफट से इन सभी को करते हैं अनबॉक्स, देखते हैं गाइस आज कौन सी कार जीतती है। ये रसलर का जो कलर है ना यार, बहुत ज्यादा स्पेशल है, क्योंकि ये पिंक कलर में नहीं मिलती थी। अब देखो यार, पिंक एडिशन भी आने लगा है, तो मैंने इसका पिंक एडिशन ही खरीद लिया। यहाँ पे इसकी टॉप स्पीड दी गई है 65 माइल्स पर आवर बोलकर। अगर आप इसको किलोमीटर में कन्वर्ट करोगे तो 100 किलोमीटर से भी ज्यादा तक ये कार जा सकती है। इसके अंदर वेलिनॉन की ब्रशलेस मोटर और ESC लगा हुआ है। ये कार को बहुत ज्यादा अपग्रेड किया गया है रिसेंटली। इसके अंदर हैवी ड्यूटी ड्राइव शाफ्ट दिया गया है, स्लीपर क्लच इसके अंदर देखने को मिलता है, इंटीग्रेटेड व्हीली बार भी दिया गया है, टैलन EXT 2.8 के टायर्स दिए गए हैं। इसके साथ जो रिमोट मिलता है वो लिंक एनेबल्ड दिया गया है। चलो गाइस, फटाफट से बॉक्स को यहाँ से मैं ओपन करता हूँ। यार आपने अभी तक इस वीडियो पर लाइक नहीं किया तो जरूर से लाइक करो। अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन भी जरूर से दबा दें। बॉक्स को मैंने ओपन कर लिया है, अब निकालते हैं हमारी रसलर पिंक एडिशन को। ये कार को मैंने निकाल लिया है। कार काफी ज्यादा हैवी साइज की मेरे को लग रही है। कार के साथ बैटरी नहीं मिलती है गाइस, ये बैटरी मैंने अलग से खरीदी है। तो ये है इसकी यूजर गाइड और बहुत सारे अलग अलग पार्ट्स भी मिल जाते हैं इसके साथ, जैसे कि आप देख सकते हो बहुत बड़े साइज की यूजर गाइड मिलती है इसके साथ। अंदर एक और चीज है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। ये है इसका स्पेशल रिमोट कंट्रोलर। ये रहा guys, Traxxas link enabled remote मिलता है इसके साथ। आप चाहे तो ये कार को ऐप से भी कंट्रोल कर सकते हो, यानी कि ऐप के अंदर आपको बहुत सारे फीचर्स मिल जाएंगे ये कार के अंदर सेटिंग्स करने के लिए। ओके गाइस, ये जो रसलर है इसका साइज 1:10 स्केल मॉडल पे बनाया गया है। यहाँ पे इसके व्हील्स देख सकते हो, इसके ऊपर बटन्स बहुत कमाल के दिए गए यार, ताकि ये कार ऑफ रोड में बहुत अच्छे तरीके से चल सके। यहाँ पर इसका रिम भी आप देख सकते हो, बहुत अच्छी क्वालिटी का है, सिल्वर कलर दिया गया है। जहां तक ये कलर की बात करूंगा, इस एकदम प्रीमियम दिखती है ये कार। यहाँ पे रसलर की ब्रांडिंग दी गई है, 4x4 VXL brushless बोल के दिया गया है। पीछे की तरफ यहाँ पे स्पॉइलर दिया गया है, यहाँ पे ट्रैक्सस की ब्रांडिंग है, यहाँ पर इसका व्हीली बार है। आप इस कार को ऐसे पकड़ भी सकते हो गाइस। बॉडी बहुत ज्यादा सॉलिड है यार इसकी, बहुत मजबूत प्लास्टिक यूज किया गया है इसको बनाने के लिए। चलो अभी अंदर के पार्ट्स मैं आपको दिखा देता हूँ। इसको खोलना बहुत ज्यादा इजी है यार। ये देखो मैंने इसको हटा दिया, थोड़ा सा पीछे लेकर खींचेंगे तो ये इसका कवर निकल जाएगा। तो ये रहा गाइज इसका हार्डवेयर, यहाँ पे देख सकते हो इसका रिसीवर दिया गया है, ये इसका ESC है, यहाँ पर इसकी ब्रशलेस मोटर है, यहाँ पर इसका शाफ्ट दिया गया है। सस्पेंशन की बात करूँ तो गाइज सस्पेंशन ठीक ठाक मेरे को लग रहे हैं। यहाँ पे व्हाइट कलर की स्प्रिंग इसके अंदर देखने को मिल जाती है। तो ओवरऑल बिल्ड क्वालिटी तो काफी ज्यादा सॉलिड इसकी मेरे को लग रही है। यहाँ पर हम लोग बैटरी अटैच कर सकते हैं और बैटरी को यहाँ पर लगा भी सकते हैं। इसके अंदर मैक्सिमम 3S की बैटरी लगा सकते हैं गाइस। सामने की तरफ भी एंटी कोल्यूजन बम्पर दिया गया है। तो गाइस अगर रसलर और टाइफून के बीच में मैं आपको कंपेरिजन करके बताऊं तो गाइस यहाँ पे देख सकते हो बहुत ही कम डिफरेंस दोनों के बीच में देखने को मिल रहा है। इसकी लेंथ जो है टाइफून से जस्ट थोड़ी सी ज्यादा दी गई है और दोनों की चौड़ाई भी बिल्कुल उतनी है और दोनों के अंदर सस्पेंशन भी सेम ही दिया गया है और इसके अंदर भी एक छोटा सा व्हीली बार यहाँ पे देखने को मिल जाता है। चलो गाइस अभी फटाफट से कराते हैं इन चारों के बीच में फाइट, देखेंगे आज की फाइट में कौन सी कार जीती है। चलो गाइस सबसे पहले ये ट्रैक्सस रसलर को टेस्ट करते हैं, बैटरी डालते हैं। अभी यहाँ पर लग जाएगी गाइस इसकी बैटरी, करते हैं इसको। रसलर को मेरी कार के ऊपर से जंप कराने वाला हूं मैं। ये जंप करा दिया मैंने, पर इसकी लैंडिंग बहुत खराब मेरे को लग रही है। ओ भाई साहब, रसलर के दो टुकड़े यहाँ पर हो चुके हैं। इसकी बॉडी यहाँ पे आके गिरी और इसकी चैसिस देखो उधर पड़ी है। अब देखते हैं गाइस ये चल भी रही है या फिर नहीं, क्योंकि बहुत खतरनाक तरीके से क्रैश हुई थी। बैटरी यहाँ से निकल चुकी है। अब इसको चला के देखते हैं,
चल रही है, सिर्फ इसका कवर निकला है गाइस।
तो अभी इसको ऑफ रोड में मैं टेस्ट करने वाला हूँ। ओ my God, इसके अंदर तो मेरे को लग रहा है गाइस एक्स मैक्स की इन लोगों ने मोटर डाल रखी है, क्योंकि इसकी पावर देखो यार कितनी ज्यादा है। दिखने में कार थोड़ी सी छोटी है पर पावर इसके अंदर टू मच दी गई है गाइस। कार बहुत अच्छे तरीके से ड्रिफ्ट कर रही है। ऑफ रोड में ये इतनी अच्छे तरीके से परफॉर्म करेगी मैंने बिल्कुल भी नहीं सोचा था यार, क्योंकि ये कार की ग्राउंड क्लियरेंस बहुत ज्यादा कम है। ब्रेक्स तो भाई एकदम गजब के इसके अंदर दे रखे हैं। अभी off road desert buggy RC car को टेस्ट करके देखते हैं। रसलर को चलाने के बाद ये कार एकदम हल्की फुल्की मेरे को लग रही है और इसकी कंट्रोलिंग भी रसलर जैसी नहीं दी गई यार। जैसे ही मैं इसको ड्रिफ्ट कराने की कोशिश कर रहा हूं ये कार बहुत ज्यादा फिसल रही है मिट्टी के अंदर। बाकी आप देख सकते हो इसके अंदर भी पावर बहुत ज्यादा दी गई है। अब WL 12428 को टेस्ट करके देखते हैं। इसके अंदर इनिशियल पिकअप बहुत ज्यादा दिया गया है गाइस। ब्रेक्स आप देख सकते हो भाई बहुत गजब के ब्रेक्स लगते हैं इसके ऑफ रोड में। अब टाइफून आरसी कार को टेस्ट करके देखते हैं। इसका साइज और रसलर का साइज बिल्कुल सेम टू सेम है। बाकी ये रसलर जैसी बिल्कुल भी नहीं चल रही यार। इसको मैं ड्रिफ्ट कराने की यहाँ पे पूरी कोशिश कर रहा हूँ पर ये प्रॉपर तरीके से ड्रिफ्ट नहीं कर पा रही है। ठीक है दोस्तों, अब मैं रोड पे रेस कराने वाला हूं टाइफून वर्सेस रसलर के बीच में। देखते हैं इन दोनों में से कौन जीता है। रसलर व्हीली कर रही है, क्लियरली आप देख सकते हो रसलर काफी ज्यादा आगे निकल गई है, पर टाइफून भी पूरी कोशिश कर रही है इसको ओवरटेक करने के लिए, पर रसलर इतनी तेजी से चल रही है गाइस, इसके अंदर से जो हवा का झोंका निकल रहा है इससे टाइफून यहां पर आकर क्रैश हो चुकी है। क्लियरली आप देख सकते हो रसलर काफी ज्यादा स्पीड से चल सकती है। इसकी टॉप स्पीड जो है 100 किलोमीटर पर आवर से भी ज्यादा तक जा सकती है। ओके, अब ट्रैक्सस रेसलर की मैं रेस कराने वाला हूं डेजर्ट बग्गी आरसी कार के साथ। देखते हैं इन दोनों में से कौन जीतता है। डेजर्ट बग्गी शुरुआत में तो रसलर को बहुत तगड़ी टक्कर दे रही थी, पर देखो यार अब रसलर बहुत ज्यादा आगे निकल गई है। इसके आसपास में भी डेजर्ट बग्गी नजर तक नहीं आ रही है। रसलर की स्पीड इतनी ज्यादा खतरनाक दी गई है।
अब ऑफ रोड में मैं रेस कराने वाला हूं रसलर वर्सेस WL toys के बीच में। देखते हैं इन दोनों में से कौन जीतता है। रसलर थोड़ा सा पीछे हो गई है। WL toys के अंदर इनिशियल पिकअप ज्यादा दिया गया है। अब रसलर फटाफट से टर्न होके आगे निकल चुकी है पूरी तरीके से, पर ये WL toys car इसको पूरी टक्कर दे रही है। यहाँ पे भी आगे जाने की कोशिश कर रही थी, पर रसलर ने इसको धक्का मार के साइड में कर दिया है। क्लियरली ऑफ रोड रेस में भी आप देख सकते हो रसलर जीत चुकी है। रेस में तो बहुत आराम से जीत रही थी रसलर। आप देखते हैं आमने सामने वाली फाइट में कौन जीता है। रसलर ने उठा लिया है टाइफून को पूरी तरीके से और इसको बहुत तेजी से पीछे ढकले जा रही है। यहाँ पर टाइफून गिरते गिरते रह गई यार। यहाँ पे दोनों के बीच में टाई हो चुका है। ठीक है गाइस, अब कराते हैं दोनों के बीच में थग ऑफ वॉर। दोनों के बीच में एक रस्सी मैंने बांध दिया है। यहाँ पर रसलर पूरी ताकत लगाकर टाइफून को खींच रही है और टाइफून इसको रोकने की पूरी कोशिश कर रही है। इसके ऊपर मिट्टी भी फेंक रही है, फिर भी देखो यार रसलर यहाँ पर रुक नहीं रही है। क्लियरली आप देख सकते हो रसलर बहुत ज्यादा पावरफुल है टाइफून के मुकाबले में। यहां पर टाइफून की हालत आप देख सकते हो, इसके ऊपर कितनी ज्यादा मिट्टी गिर चुकी है। रसलर अभी भी एकदम क्लीन है। अब यहाँ पे रसलर को मैंने एक तरफ रख दिया है और ये दोनों डेजर्ट बग्गी आरसी कार्स को एक तरफ रख दिया है। देखते हैं दोनों मिलकर रसलर को हरा पाती है या नहीं। ओ my God, ये दोनों कार्स बहुत ज्यादा पावरफुल है यार। दोनों ने मिलकर रसलर को धूल चटा के रख दिया है पूरी तरीके से। अब यहाँ पे तगो फोर भी करा के देखते हैं। ये दोनों कार्स को मैंने एक साइड बांध दिया है और रसलर को दूसरी तरफ बांध दिया है। देखते हैं गाइस ये दोनों मिलकर वापस से रसलर को हरा पाती है या नहीं। इस बार रसलर इनको पूरी कड़ी टक्कर दे रही है गाइस, देख सकते हो रसलर पूरी कोशिश कर रही है इन दोनों को खींचने के लिए और धीरे धीरे खींच के भी लेके जा रही है। मेरे को लगा था गाइस रसलर वापस से हार जाएगी, पर रसलर ने यार थगो फोर में कर दिखाया है पूरी तरीके से। यहाँ पे ये दोनों कार्स पूरी कोशिश कर रही है इसके ऊपर मिट्टी फेंक कर इसको रोकने के लिए, पर रसलर यहाँ पे बिल्कुल भी रुक नहीं रही है। यहाँ पे देखो डेजर्ट बग्गी की हालत और WL toys car की हालत कितनी ज्यादा खराब हो रखी है। भाई रसलर ने इन दोनों को इस बार धूल चटा के रख दिया है। अब रसलर को और भी ज्यादा एक्सट्रीम लेवल पर टेस्ट करते हैं। तीनों कार्स को एक साइड बांध दिया है मैंने, दूसरी तरफ रसलर को बांध दिया है। देखते हैं गाइस ये एक कार इन तीनों को हरा पाती है या नहीं। यहाँ पे ये तीनों कार्स पूरी कोशिश कर रहे हैं रसलर को अपनी तरफ खींचने के लिए। रसलर भी पूरी कोशिश कर रही है इन तीनों कार्स को अपनी तरफ खींचने के लिए। यहाँ पे मेरे को लग रहा है गाइस इनके बीच में टाई हो जाएगा, क्योंकि देखो कोई भी आगे मूव नहीं कर रहा है और पीछे भी मूव नहीं कर पा रहा है। रसलर ने यहाँ पे पूरी तरीके से गड्ढे खोद के रख दिए। क्लियरली इनके बीच में टाई हो चुका है। अब यहाँ पे 70 डिग्री की क्लाइंबिंग टेस्ट करते हैं गाइस। सभी कार्स को मैंने यहाँ पे रख दिया है। ये मिट्टी की चट्टान बहुत ज्यादा खड़ी है यार, इसके ऊपर बहुत ही कटीली कांच भी पड़ी हुई है गाइस। इससे आरसी कार्स के टायर्स भी फट सकते हैं। WL toys को टेस्ट करके देखा, ये कार थोड़ी दूर चलने के बाद नीचे फिसल के आ गई यार। इसके अंदर इतनी ज्यादा पावर नहीं है कि यहाँ से जंप मार के निकल सके। फिर मैंने डेजर्ट बग्गी आरसी कार को टेस्ट करके देखा, ये कार भी आधे रास्ते तक जाने के बाद देखो यार पलट के वापस आ चुकी है। इसको यहाँ पे प्रॉपर तरीके से ग्रिप नहीं मिल पा रही थी। तो अब रसलर को ऊपर चढ़ा के देखते हैं गाइस। रसलर के लिए यार ये बाएं हाथ का खेल था, बहुत आराम से यहां से रसलर निकल चुकी है, जैसे कि जेल में चीता निकला करती थी। आज मैं 10 लोगों को शाउट आउट देने वाला हूं। पहला नाम है जिशान, साहिल, विष्णु, आदि, कनिष्क, देवेंद्र, वंश, अशोक, ध्रुव, Shahnawaz. Thank you दोस्तों इतने अच्छे कमेंट्स करने के लिए। अगर दोस्तों आपको भी चाहिए शाउट आउट तो इस वीडियो पर कर दीजिए लाइक, नीचे कर दीजिए कमेंट। बाय दोस्तों।